योगी की सामने यूपी विजय का मन्त्र सिखा गए मुलायम सिंग मुलायम सिंग यादव ने रविवार को अपना 81st जनम दिन मनाया अस्वस्त चल रहे मुलायम सिंग को पहले तो जन दिन समारों में लानी को ले कर ही संशे था लेकिन अतंत उन्हें समाजवादी पाठी कारेकरताओं को प्रेरित करने के लिए उनके सामने लाया गया तो पोरा हॉल मुलायम सिंग यादव जिन्दाबाद के नारों से गोंच उठा समाजवादी पाठी के इस बोड़े शेव में भी पाठी कारेकरताओं को निराश नहीं किया और पाठी को 2022 विधानसभाद चुनाव की जीत का मंत्र दे दिया मुलायम सिंग यादव ने अपने 2-3 मिनट के बेहत संक्षपात संबोधन में अखिलेश यादव को अगले विधानसभाद चुनाव के लिए जोश बनाए रखने और सब को साथ लेकर चलने का मंत्र दे डाला अब अपने पिता की सीख पर अखिलेश यादव कितना अमल कर पाते हैं ये देखने वाली बात होगी जंदन समारों में शामिल पाती के एक वरिष्ट नेता के मुदाबिक मुलायम सिंग अभी भी पाती को एक परिवार के तरह चलाई जाने के पक्ष में है वे चाहते हैं कि समाचवादी पाती अगला चुनाव एक जुट होकर लड़े और बहतर प्रदर्शन करके दिखाए नेता के मुदाविक परिवार के विखराव की बड़ी कीमत पाती को उठानी पड़ी है और विधान सबा चुनाव की साथ साथ लोग सबा चुनाव में भी पाती की स्तिती बेहत खराब रही है लेकिन नेताची को भी अभी लगता है कि अगर पाती पूरे दमखम के साथ मैदाम में उतरे तो 2022 में उसे अच्छी सफलता मिल सकती है कि अगर बेहता है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो друз कर दो दो कर दो दो कर दो